अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद वकार हुसैन है और इस वीडियो में हम पढ़ेंगे अबाउट excretion in man. यानी कि अभी तक हमने पढ़ लिया प्लांट्स के बारे में, उनमें एक्सक्रीशन कैसे होती है। उसके बाद हम आ गए हाइड्रा के बारे में पढ़ा, फिर प्लेनेरिया, फिर कॉकरोच, फिर अर्थवर्म। अब हम पढ़ेंगे मैंस के बारे में कि भाई इनमें एक्सक्रीशन होती कैसे है, हमारे अंदर ह्यूमंस के अंदर कौन से ऑर्गन्स होते हैं जो कि एक्सक्रीशन करवाते हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं। तो आज हमने जिसके बारे में पढ़ना है वो है excretion in man. Page number thirteen पे ये अवेलेबल है आ, sindh board की बुक पे, ठीक है। अब हम इसे स्टार्ट करते हैं। ये एक छोटा सा इसका बेसिक इन्फॉर्मेशन इसमें लिखी हुई है कि भाई आपने कुछ बातें जो है माइंड में रखनी कि एक्सक्रीशन का मतलब क्या है। एक्सक्रीशन का मतलब ये होता है कि भाई रिमूव करता है वो अनवांटेड मेटाबॉलिक बाय प्रोडक्ट्स को, ठीक है, जो कि ज़रूरत है नहीं या फिर ज़रूरत से ज़्यादा की जो चीज़ें होती हैं उन्हें एक्सक्रीट करता है, उसको बोलते हैं एक्सक्रीशन। जिनमें सॉल्ट आ जाता है, एक्सेस सॉल्ट आ जाता है, एक्सेस वाटर आ जाता है। इंसान के अंदर, ह्यूमंस के अंदर मेनली तीन ऐसे ऑर्गन्स होते हैं जो उसकी बॉडी में से एक्सक्रीशन करवाते हैं। पहला है किडनी, उसका उसके बाद है लिवर, और थर्ड जो है वो है स्किन। अब इसे हम वन बाय वन स्टार्ट करते हैं पढ़ना। देखो यहाँ पे तीन चीज़ें हैं, यानी तीन ऑर्गन्स हैं जो कि ह्यूमंस के अंदर पाए जाते हैं, उन्हें मेंशन किया गया है, जिसमें से एक किडनी है, एक लिवर है, एक स्किन है। वन बाय वन हम इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। किडनी और लिवर, इन दोनों के बारे में जो है वो ज़रा डिटेल में पढ़ाई होगी, बाकी स्किन को अभी हम देख लेंगे, आसान है इसको देखना, <clears throat> इसको स्टडी करना, बहुत कम ही बातें हैं इसके बारे में लिखी हुई। किडनी जो होती है वो मेंटेनिंग करती है ऑस्मो रेगुलेशन और एलिमिनेट करती है नाइट्रोजनस वेस्ट को, यानी एलिमिनेट करती है इसको नाइट्रोजनस वेस्ट को। नाइट्रोजनस वेस्ट आपको मैंने बताया था क्या होता है, जिसमें अमोनिया आ जाता है, यूरिया आ जाता है, यूरिक एसिड आ जाता है, ठीक है। एक्सेस सॉल्ट और एक्सेस वाटर, इन दोनों को भी एक्सक्रीट कर देती है यूरिन के ज़रिए। लिवर, लिवर जो होता है वो एक्सक्रीट करता है नाइट्रोजनस वेस्ट, ठीक है। नाइट्रोजनस वेस्ट जो होता है वो लिवर करता है, यानी कि जो अमोनिया टाइप की जितनी भी चीज़ें होती हैं वो लिवर करता है। और बाइल पिगमेंट्स, ये भी हम देख लेंगे अभी होते क्या हैं। और आखिर में है स्किन। स्किन जो है वो एक्सक्रीट करती है सॉल्ट और सम अदर सब्सटेंसेस। देखो जब हमारी बॉडी स्वेटिंग जब हमारी बॉडी में स्टार्ट होती है ना, यानी पसीना आना जब शुरू होता है, तो स्किन हमारी बॉडी का लार्जेस्ट ऑर्गन कहलाता है, ठीक है। और लिवर जो होता है उसको लार्जेस्ट ग्लैंड बोलते हैं। ये कुछ बातें हैं बस माइंड में रखना, <clears throat> ठीक है। तो स्किन जो है वो एक्सक्रीट करती है जब स्वेटिंग स्टार्ट होती है, यानी स्वेटिंग का मतलब होता है पसीना आना शुरू हो जाता है जब बंदा गर्मी में खड़ा होता है, तो उसमें से सॉल्ट और यानी वाटर जो भी ज़्यादा एक्सेस चीज़ें होती हैं वो निकलना शुरू हो जाती हैं। इसकी वजह से बॉडी डिहाइड्रेशन में भी चली जाती है। और इसकी स्किन की स्वेटिंग को बोलते हैं, एक और नाम से बुलाया जाता है, उसको बोलते हैं प्रेस्पायरेशन, ठीक है। यानी कि सॉल्ट और अदर चीज़ों को निकलना प्रेस्पायरेशन भी बोलते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहला टॉपिक जो है वो तो वैसे लिवर है, लेकिन हम एक काम करते हैं, पहले किडनी को कवर कर लेते हैं, क्योंकि किडनी थोड़ा सा लेंदी है आ, अगर देखा जाए लिवर से।
तो ये एक छोटी सी डायग्राम है और इसमें कुछ बातें बताई गई हैं कि भाई जो यूरिन होता है वो एक्सक्रीट कैसे होता है। हमारे पास एक पेयर होता है, यानी कि एक जोड़ी होती है किडनी की इंसान की बॉडी में, एक लेफ़्ट पे होती है, एक राइट पे होती है, ठीक है। जब यूरिन इसमें से आता है तो गुजरता हुआ फिर इस पाइप में से आता है। इस पाइप का नाम है यूरिटर, ठीक है। इस यूरिटर में से गुजरता हुआ आता है ब्लडर में। ब्लडर यानी कि जिसमें यूरिन इकट्ठा होता है, जमा होता है। फिर यहाँ पर लगा हुआ है ब्लडर का आउटलेट। क्या हुआ भाई, यहाँ से यूरिन एक्सक्रीट होता हुआ ये किसके ज़रिए आया, यूरिटर के ज़रिए आया, यानी इसकी जो पाइप होती है इसको यूरिटर बोलते हैं। और ये दोनों में लगे हुए हैं, ठीक है। इसको भी यूरिटर बोलते हैं, इसको भी यूरिटर बोलते हैं, ठीक है। इसको लेफ़्ट बोलते हैं, इसको राइट बोलते हैं, यानी कि लेफ़्ट यूरिटर है, ये राइट यूरिटर है। यहाँ से यूरिन गुजरता हुआ ब्लडर के अंदर आ गया, जिसको मसाना भी बोलते हैं। अब इसमें आकर क्या होगा, स्टोर होगा, हद तक स्टोर होगा। फिर इंसान को फील होगा कि भाई अब यूरिन आ रहा है। फिर वो गुजरता हुआ आउटलेट तक आएगा ब्लडर के, और आउटलेट के साथ इधर एक और चीज़ लगी हुई होती है, उसको बोलते हैं स्फिंक्टर मस्कल, ठीक है, उसको स्फिंक्टर मस्कल बोलते हैं। अब जो स्फिंक्टर मस्कल है वो तो यहाँ पे मेंशन हुआ हुआ नहीं है, तो एक काम करते हैं, वो दिखा देता हूँ वो कहाँ पे है। ये एक डायग्राम है अबाउट किडनी, आपकी बुक पे अवेलेबल है पेज नंबर फोर्टीन पर। तो होता क्या है, देखो हालांकि ये छोटी है थोड़ी, लेकिन ये यहाँ पे लगा हुआ है स्फिंक्टर मस्कल। इसका क्या काम होता है भाई, जब यहाँ से यूरिन पास होता हुआ यूरिटर से पास होता हुआ ब्लडर तक आता है और ब्लडर से आगे लगा हुआ है स्फिंक्टर मस्कल, इसका काम क्या होता है कि भाई ये मतलब इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं, इसको हम हार्ड भी कर सकते हैं और इसको हम रिलैक्स भी कर सकते हैं। जब यूरिन यहाँ पे जमा हो जाता है तो हमें फ़ील होता है कि हाँ भाई अब यूरिन आ रहा है, तो हम उसको हार्ड करके रखते हैं स्फिंक्टर मस्कल। फॉर एग्जांपल जैसे समझ लो ये एक ब्लडर की चाबी है या फिर आ, उसका नल है, जिसको हम ऑन करेंगे तो फिर भाई यहाँ से यूरिन पास होना शुरू हो जाएगा। जब हम वॉशरूम में जाते हैं तो फिर वहाँ पे जाके हम इसको करते हैं रिलैक्स, तो ये रिलैक्स होता है, फिर ये खुल जाता है, फिर आगे जाके वो यूरिन पास होता है। आ गई बात समझ? फिर समझा देता हूँ क्या होता है। यूरिन पास होता है किधर से, आ, किडनी में से निकलता है, फिर वो एक ट्यूब में से गुजरता हुआ ब्लडर तक आता है। उस ट्यूब का क्या नाम है, यूरिटर, ठीक है। पास होता हुआ ब्लडर तक आया, ब्लडर में हुआ जमा। जमा होने के बाद इंसान को फील होता है, ह्यूमन को, कि भाई हाँ भाई अब यूरिन आ रहा है। फिर इंसान जाता है वॉशरूम, वॉशरूम जाने के बाद वहाँ पे आगे लगा हुआ है स्फिंक्टर मस्कल, जो कि उसको रोक के बैठा हुआ है यूरिन को, जाके उसको करता है रिलैक्स। रिलैक्स करने के बाद वहाँ से वो पास हो जाता है यूरिन, ठीक है।
ठीक है, बेसिक इन्फॉर्मेशन लेनी थी अबाउट किडनी के कहाँ पे लगी हुई होती है, यूरिन पास कैसे होता है, किन किन जगहों से गुजरता हुआ आता है। ठीक है, अब कुछ बातें यहाँ से इंपॉर्टेंट है जो हम पढ़ लें तो हमारे और भी ज़्यादा बात समझ आ जाएगी। किडनी जो होती है उसका जो शेप होता है वो बीन लाइक शेप होता है। ये एक ऑर्गन होती है किडनी जो कि एक्सक्रीट करवाती है यूरिन। इसका साइज़ जो होता है वो टेन सेंटीमीटर लॉन्ग होता है। जब किडनी है तो किडनी जो होती है वो एक थिन लेयर से या फिर थिन कवर से मतलब जो है कवर हुई हुई होती है। उसको वो एक मेम्ब्रेन होती है कवरिंग, यानी कि मेम्ब्रेन की एक कवरिंग होती है, वो किडनी को कवर करके बैठी हुई होती है। और किडनी को जो चीज़ कवर कर रही है यानी उसकी जो मेम्ब्रेन होती है जो कवर कर रही है उसको बोलते हैं पेरिटोनियम। ठीक है, पेरिटोनियम। आगे देखते हैं, Top of each kidney is adrenal gland. ठीक है, यानी कि जो किडनीज़ हैं दोनों के पास हर किडनी के ऊपर वाली साइड पर एक ग्लैंड लगा हुआ होता है, उसको बोलते हैं एड्रिनल ग्लैंड। वो भी मैं दिखा देता हूँ। ये देखो, ये दोनों किडनीज़ हैं, ठीक है, और इसके ऊपर जो है एक ग्लैंड लगा हुआ है, यानी कि ये लेफ़्ट एड्रिनल ग्लैंड है और यहाँ पर जो लगा हुआ है ये राइट होगा। ठीक है, इसको बोलते हैं, जो ऊपर लगा हुआ है इसको बोलते हैं एड्रिनल ग्लैंड। ठीक है, एड्रिनल ग्लैंड के बारे में भी देख लिया। अब जो टॉपिक शुरू हो रहा है या फिर अब जो कॉन्सेप्ट शुरू हो रहा है ये इम्पोर्टेंट है। ठीक है, ये सारा अभी जो हो रहा था ये तो बच्चा कॉन्सेप्ट था, अब जो शुरू होने वाला है ज़रा डिटेल है। देखो यार, अब जो किडनी है ना उसका काम सिर्फ यूरिन को एक्सक्रीट करवाना नहीं है, समझ रहे हो। किडनी का जो एक्चुअल काम होता है वो होता है ब्लड को फिल्टर करना। अब किडनी जो है वो ब्लड को फ़िल्टर कर क्यों रही है, आ, क्या वजह है जो कि ब्लड को फ़िल्टर किया जा रहा है, क्या चीज़ें उसमें हैं। तो देखो यार, जब मेटाबॉलिज्म होता है, मेटाबॉलिज्म जब मैं आ, मैंने आपको बताया क्या होता है, जब एक होता है कैटाबॉलिज्म, एक होता है एनाबॉलिज्म। कैटाबॉलिज्म का मतलब होता है कि कोई चीज़ टूट रही है और एनाबॉलिज्म का मतलब होता है कि उसको उसके टूटने से क्या चीज़ बन रही है। तो इन दोनों को मिला के बोलते हैं मेटाबॉलिज्म। जैसे कि कोई चीज़ हम लेते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने आपको पहले भी समझाया था कि भाई हमने फॉर एग्ज़ाम्पल अगर एक टॉफ़ी ली आ, तो हम टॉफ़ी खा लेंगे, फिर उसका जो रैपर है वो हमारे लिए वेस्ट है। तो इसी तरीके से मेटाबॉलिज्म में भी यही होता है। जब हम कोई चीज़ खाते हैं या हमारी बॉडी में कोई ऐसी चीज़ आती है जो कि हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट है, जब वो मेटाबॉलिज्म के ज़रिए टूटती है और फिर उससे जो चीज़ मिलती है तो उसके बदले में एक वेस्ट प्रोडक्ट भी उसके साथ प्रोडक्ट जो होता है वो प्रोड्यूस होता है और वो हमारी बॉडी की ज़रूरत नहीं होती है। वो भी हमारी बॉडी के ब्लड में ज़ाहिर सी बात है घूम रहा होता है।
तो इसको बोलते हैं मेटाबॉलिज्म के ज़रिए कोई ऐसी चीज़ बनना जो हमारी ज़रूरत नहीं है, तो उसको किडनी फ़िल्टर करती हैं। क्यों करती हैं? अगर ब्लड में से फ़िल्टरेशन नहीं करी जाए, ब्लड की नहीं की जाए, अगर ब्लड को फ़िल्टर नहीं किया जाए तो भाई हमारी बॉडी में प्रॉब्लम शुरू हो जाएंगी। ज़रूरत से ज़्यादा की चीज़ें हमारी बॉडी में जब फिर रही होंगी तो हमारी ज़रूरत की नहीं है, तो हम प्रॉब्लम में आएंगे। तो होता है क्या है, देखो किडनीज़ जो होती हैं वो रिसीव करती हैं, यानी कि ब्लड को लेती हैं अपने अंदर फ़िल्टर करने के लिए, रिसीव करती हैं ब्लड को किसके ज़रिए? रेनल आर्टरीज़ के ज़रिए, ठीक है, उसको बोलते हैं रेनल आर्टरीज़ के ज़रिए ब्लड को रिसीव करती हैं किडनीज़, और जो फ़िल्टर करके फेंकती हैं दोबारा बॉडी में, उस जगह को बोलते हैं रेनल वेन। मैं आपको दिखा देता हूँ ये भी। तो देखो जब बॉडी के अंदर किडनीज़ काम करती हैं, जो कि फ़िल्टर करती हैं ब्लड को, तो कैसे करती हैं? ब्लड को लेती हैं इस नाली से अपने अंदर, ठीक है। दो नालियाँ बनी हुई हैं जो किडनीज़ की होती हैं, जो कि ब्लड को फ़िल्टर करवाती हैं और फ़िल्टर करके बॉडी में दोबारा प्रोवाइड करवाती हैं। जो ऊपर वाली नाली होती है ये ब्लड को अपने अंदर लेती है, इस नाली को बोलते हैं रेनल आर्टरी, ठीक है, जिसके ज़रिए ब्लड अंदर जाता है, फिर वो अंदर फ़िल्टर होता है, ठीक है। फ़िल्टर होने के बाद फिर वो जो दूसरी नाली से बाहर आता है उसको बोलते हैं रेनल वेन, ठीक है। तो किडनीज़ का जो एक्चुअल काम होता है वो होता है ब्लड को फ़िल्टर करना। किडनीज़ जहाँ से अपनी जिस नाली से ब्लड को रिसीव करती हैं उस नाली को बोलते हैं रेनल आर्टरीज़, और जब अंदर से उसको फ़िल्टर करके जब दोबारा बॉडी को प्रोवाइड किया जाता है तो जहाँ से वो ब्लड निकलता है दोबारा बॉडी को प्रोवाइड होने के लिए, उस नाली को बोलते हैं रेनल वेन। आ गई बात समझ? और इन दोनों यानी कि रेनल आर्टरीज़ को और रेनल वेन को अगर हम एक ही नाम से बोलें तो उसको बोलते हैं हिलस, ठीक है, हिलस या फिर हाइलस, जो भी तुम्हें सही लगे, इसको बोलते हैं हाइलस, ठीक। देखो ये जो दो वेंस हैं जो साथ लगी हुई हैं, जिनमें से एक है रेनल आर्टरी और एक का नाम है रेनल वेन, अगर इन दोनों को अगर हम एक ही नाम से पुकारें तो उसको हम बोल देंगे हाइलस, ठीक है। और आज के लिए इतना काफ़ी है, वीडियो लंबी हो रही है, इतना अभी तुम इसको पढ़ो समझो। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे अबाउट पैरामिड्स और उसके बाद हम पढ़ेंगे नेफ्रॉन्स, जो कि इसके इंटरनली किडनी के अंदर जो लगे हुए होते हैं, जो फिल्ट्रेशन करवाते हैं और फंक्शन प्रोवाइड करते हैं किडनी का। तो अगर ये वीडियो पसंद आई तो यार सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को शेयर कर देना। तो मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।